सो लेट्स स्टार्ट कि कैसे हम google reviews को, नेगेटिव google reviews जो होते हैं जो आपके बिजनेस को काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट कर, करते हैं, आ, हम उन रिव्यूज़ को कैसे कम कर सकते हैं वो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। ओके, सो ये जो वीडियो का जो टाइटल है say no to negative Google reviews and get five star Google reviews for your business, ये सब हम इस वीडियो के अंदर देखने वाले हैं। तो हम इस वीडियो में एक एक स्टेप बाय स्टेप हम सारी चीज़ों को कवर करेंगे। आप इस पूरे वीडियो को देखिए और आप इसको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं बहुत ही आसानी से, ठीक है। तो सेकंड स्लाइड में है नो हाउ। तो सबसे पहले स्टेप वन, स्टेप वन है log in to your Google business profile with your registered email address, then search in Google with your brand name. तो ये आपको याद रखना है कि अगर आपकी google की प्रोफाइल बनी है तो उसी से आपको यहाँ पे लॉगिन करना है। अगर आपकी google की प्रोफाइल नहीं बनी है तो आप अपनी google की प्रोफाइल बनाइए, उसके लिए आप हमारी टीम से बात कर सकते हैं, ठीक है। अब आपको सर्च करना जो भी आपका ब्रांड नेम, तो जैसे मैं अभी ये जो वीडियो बना रहा हूँ वो SMSHUB के लिए बना रहा हूँ। तो SMSIndiaHub हमने जैसे सर्च करा, ठीक है, हम उनकी ईमेल आईडी से लॉगिन है और हमने यहाँ पर SMSIndiaHub सर्च करा है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें ऑप्शन आ रहा है google रिव्यू का। अगर आप पीपीटी में आएंगे तो यहाँ पर जो हमारा पहला स्टेप था वो हमने कंप्लीट कर लिया है। सेकंड स्टेप में यहाँ पे ये बोला क्लिक ऑन google रिव्यू, तो ये जो google रिव्यू आ रहा है यहाँ पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे जो google रिव्यू है मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और एक पॉपअप ओपन हो जाएगा, ठीक है। ये हमारी सेकंड स्टेप थी। अब मैं थर्ड स्टेप में आपको क्या करना है कि आपको क्लिक करना है गेट मोर रिव्यूज़ पर। तो जैसे आप गेट मोर रिव्यूज़ पे क्लिक करेंगे, देखिए आप ये ऑप्शन आ गया, इस पर क्लिक कर दीजिए। और जैसे आप गेट मोर रिव्यूज़ पे, पे क्लिक करेंगे, स्टेप फोर आपको बताएगी कि आपको कॉपी करना है ये जो रिव्यू का यूआरएल है, ठीक है। तो यहाँ पर ये रिव्यू का यूआरएल आ गया, इसको आप कॉपी कर सकते हैं। कॉपी करने के बाद आपको स्टेप फाइव को फॉलो करना है और यहाँ पर बताया गया है now log in to your autoresponder account. If you do not have a autoresponders account, talk to our account manager और you can create a free account. Free account will be live for seven days, ठीक है। तो अगर आपके पास ऑटो रिस्पॉन्डर का अकाउंट है तो उससे आप लॉगिन कर लीजिए। अगर आपके पास अकाउंट का एक्सेस नहीं है तो आप एक फ्री अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं या आप हमारे अकाउंट मैनेजर से बात कर सकते हैं, ठीक है। तो मैंने ऑलरेडी लॉगिन कर लिया है, ठीक है, ऑलरेडी मैंने लॉगिन कर लिया है। अब इसके बाद जब आप लॉगिन कर लेंगे, लॉगिन करने के बाद स्टेप नंबर सिक्स में आपको जाना है google रिव्यू वाले ऑप्शन पे। तो यहाँ पे दिया हुआ है once you click on the Google review click on configuration. तो यहाँ पे आप जैसे आएंगे यहाँ पर आपको google रिव्यू का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको क्लिक करना है कॉन्फ़िगरेशन पर। कॉन्फ़िगरेशन पे क्लिक करने की ये सारी स्टेप्स यहाँ पे दी हुई हैं। Now click go to step number seven और यहाँ पे आपको क्लिक करना है कॉन्फ़िगरेशन पर। तो जैसे आप कॉन्फ़िगरेशन पे क्लिक करेंगे ये आपको शो कर देगा google रिव्यू कॉन्फ़िगरेशन यूआरएल। अब आपने जो भी रिव्यू का यूआरएल यहाँ पर कॉपी किया था जो अपने बिजनेस प्रोफाइल से, इस यूआरएल को यहाँ पर पेस्ट करना है। तो जो भी आपने यूआरएल कॉपी किया था उसको यहाँ पे सिंपली पेस्ट कर दीजिए, ठीक है। जब आप ये पेस्ट कर देंगे, पेस्ट करने के बाद आपको जाना है स्टेप नंबर एट पर, और स्टेप नंबर एट में आपको ऑप्शन आएगा स्टोर एंड आउटलेट का, जो आपको यहाँ पर मिलेगा। मैं आपको google रिव्यू में ले जाता हूँ और यहाँ पर आपको स्टोर्स एंड आउटलेट का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको क्लिक करना है स्टोर्स एंड आउटलेट पर, ठीक है, स्टोर्स एंड आउटलेट्स पर। तो जब आप स्टोर्स एंड आउटलेट्स पर क्लिक करेंगे तो ये आपसे पूछेगा क्रिएट अ स्टोर। अब यहाँ पे हमने ऑलरेडी स्टोर बना लिए हैं, अगर आपने अपनी स्टोर नहीं बनाई है तो आपको यहाँ पे क्रिएट स्टोर पे क्लिक करना है और जैसे आप क्रिएट स्टोर पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको उसका नाम देना है। नाम आप जो भी देना चाहे वो आप दे के सेव कर सकते हैं, ठीक है। अब हमें जाना है स्टेप नंबर नाइन पर। तो यहाँ पे नाइन बोलना स्टेप पे ये है कि once you create click on click on the store and outlet, okay, ये create and out store, you will see the created outlet. जो भी आपने आउटलेट बनाई होंगी, यहाँ पर जब अगर आप नाम सबमिट करके सेव कर देंगे तो जो भी आपने आउटलेट बनाई होंगी वो सब आपको यहाँ पे डिस्प्ले होने लगेगी। मैं आपको दिखा देता हूँ कहाँ पर आपको आना है। अगेन google Reviews में and then click on stores and outlet. तो यहाँ पर हमारी सारे के सारे आउटलेट जो क्रिएटेड थी वो यहाँ पर शो होने लगी है, अलॉन्ग विथ स्टोर नेम, ठीक है, view Q R code and print Q R code. तो जो जो आपके स्टोर्स नेम्स आपने यहाँ पे बनाए थे, जैसे कि मैंने ये कुबेर डेयरी है, टेस्ट थ्री है, टेस्ट टू है, टेस्ट वन है, सब यहाँ पे डिस्प्ले होने लगी। उनके सामने Q R code, view Q R और प्रिंट क्यू आर कोड का भी एक ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। अब ये आपका बन चुका है, क्यू आर कोड रेडी हो चुका है। अब स्टेप टेन बोल रहा है कि your Q R code is ready and you can capture reviews using this Q R code, ठीक है। और आप इसको प्रिंट भी कर सकते हैं, आप किसी भी स्टैंड पर इसको प्रिंट कर सकते हैं, अपनी दीवार है, आपकी जो वॉल्स हैं उस पर आप इसको लगा सकते हैं, आप अपने स्टैंड्स को टेबल टॉप पे रख के वहाँ से भी आप रिव्यू कैप्चर कर सकते हैं, ठीक है। This is step ten. एक स्पेशल नोट है कि जो भी आपके नेगेटिव रिव्यूज़ हैं, चाहे फिर वो वन टू थ्री हैं, वो पब्लिश नहीं होंगे google पे, वो सारे के सारे रिव्यूज़ आपके पास इस डैशबोर्ड में आ जाएंगे। अब जब यहाँ पर आप आएंगे, अगर आप क्लिक करेंगे google रिव्यू पर and if you click on show, तो यहाँ पर आपका जो भी रिव्यूज़ आए होंगे नेगेटिव वो सब यहाँ पे आएंगे। यहाँ पे आप देखिए रेटिंग है, यहाँ पे मैसेज है, नंबर्स हैं, नेम है, किस किस ने ये रिव्यूज़ डाले और किस किस स्टोर से आए हैं, ठीक है। ये सब आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आया होगा कि कैसे आप क्यू आर कोड क्रिएट कर सकते हैं और कैसे इसको यूज़ करके अपने नेगेटिव रिव्यूज़ कम करके पॉजिटिव रिव्यूज़ बढ़ा सकते हैं। So thanks for watching.